नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है SHRADDHA ASTRO-JYOTISH में। आज हम लोग कवर करने वाले हैं धनु लग्न की kundli में यदि केतु एकादश भाव में बैठे हैं तो क्या फल है। हम ये भी कह सकते हैं धनु लग्न की kundli में तुला राशि का केतु किस प्रकार का फल देता है। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। लग्न से गिनेंगे अगर हम तो ये आता है ग्यारहवां भाव, एकादश भाव। एकादश भाव भाव कहा जाता है इच्छा पूर्ति और इनकम सोर्सेज का मुख्यतः। तो जब यहाँ तुला राशि में केतु बैठे हैं तो केतु को तुला राशि अकेले बैठे केतु, अगर हम मटेरियल गेन को छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए, तो बाकी नात रिश्तेदारों के लिए, उस भाव से संबंधित शरीर के अंगों के लिए ज़्यादा अच्छा फल नहीं देते हैं। क्लियर हो गया? अब जैसे जब भी कोई प्लैनेट अनफेवरेबल मूड में 11th house में बैठता है तो वो उससे संबंधित प्राप्तियां तो कराता है, लेकिन अनिच्छा से, खुद की उसकी इच्छा नहीं है। तो केतु जिस भी चीज़ का कारक होगा उससे आपको देर सवेर फाइनेंशियल गेन हो रहे हैं, लेकिन वो इच्छा से नहीं हो रहे हैं। तो जैसे कई बार कहते हैं ना कि ये धन जो आया है ये धन हमारे लिए एक प्रकार से हानिकारक है हमारे जीवन के लिए, तो वो पार्ट कहाँ से पता लगता है? कहीं ना कहीं अगर एकादश भाव में बैठा प्लैनेट उस प्लैनेट के स्ट्रक्चर को सपोर्ट नहीं कर रहा है। अब जैसे हमारे पुराने ग्रंथ कहते हैं, हमारे जो Brihad Parashar Hora Shastra, वो कहते हैं भाई एकादश भाव में कोई भी प्लैनेट बैठा हो, मटेरियल गेन, धन संबंधी विषय के लिए कहीं ना कहीं वो धन तो दिला देता है, लेकिन आपके मन में उसके लिए अनिच्छा रहती है। मतलब जब कभी भी वहां से धन आ रहा है आपको अनिच्छा होती। अब केतु क्या है? संकरण कहा जाता है। हाइब्रिड चीजों से फाइनेंशियल गेन आपको देर सवेर हो रहा है, लेकिन आपके घर में जब कभी भी ऐसा धन आता है तो उस धन से अनावश्यक चिंताएं, कलह को जन्म देगा वो। हाइब्रिड ऑलरेडी मैं कई वीडियो में बता चुका हूँ। हाइब्रिड यानी जिस प्रकार की, जैसे मान लीजिए कोई जर्सी नस्ल की गाय है या कोई इस प्रकार का व्यक्ति है जो जिनके फैमिली में इंटरकास्ट मैरिज होकर लोग साथ रह रहे हैं, तो इस प्रकार के विषय वस्तु से चाहे उनको फ़ायदा हो भी रहा हो, लेकिन उससे जो कहते हैं हमारी फिजिकल प्रेजेंस आहत होती है। कहते कैसे इसको समझेंगे अभी? आपके बड़े भाई बड़ी बहनें, उससे डिटैचमेंट का काम करता है। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आपके फैमिली में किसी ने इस प्रकार का कोई स्टेप उठाया कि भाई आ, किसी की मनोवृत्ति के खिलाफ कहीं जाके विवाह कर लिया, तो उस कारण से कोई दूरी बना देना, मित्रों को भी बताता है ये एकादश भाव। तो मित्रों से भी कम बोलचाल, उनसे बहुत अच्छे संबंध ना रहना। लेकिन ये कब बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो जाता है, जैसे सात नंबर यानी तुला राशि में shani उच्च का होता है, अगर shani यहाँ आ जाए तो बल्ले बल्ले हो जाएगी फिर आपकी। shani का अर्थ है केतु ने अपने विचारधाराओं को त्याग कर सिर्फ shani को देखना है, अब अब राशि को नहीं देखना है। कहते सर आप जो कहेंगे मैं वो करूंगा, पूरी ताकत आप पर झोंक दी है मैंने। तो shani को कई गुना बल मिल जाता है यहाँ। फिर आदमी को आ, shani कभी उच्च में बैठता है तो मतलब आदमी को आ, लोहे से, लोहे के व्यवसाय से और ग्रुप डी कर्मचारी और इस प्रकार के लोगों से, निम्न जो वर्ग के लोगों से बहुत फ़ायदा होता है जीवन में। उनके साथ बहुत मिलकर रहता है वो, प्राप्तियों का कारण बनते हैं जीवन में वो, उसके नौकर चाकर उसका कहना मानते हैं। क्योंकि shani का एक अर्थ सेवक या नौकर भी है, तो वो भी बहुत ज़्यादा ओबिडेंट होते हैं। आप आप भी उसके प्रति बहुत रिगार्ड करते हैं। सीधी बात है भाई, अगर वो ओबिडेंट है तो कहीं ना कहीं वो प्लेनेटरी पोजीशन आपकी ऐसी बनी हुई है कि आप भी हृदय से उनका धन्यवाद देते हैं। लेकिन अकेला बैठा केतु यहाँ फल को बिगाड़ने वाला है, आपका नेटवर्क कमज़ोर कर सकता है, आपके घुटनों के निचले हिस्से में, पैरों का जो घुटना है उसके निचले हिस्से में समस्या आ सकती है, पिंडलियां कमज़ोर हो जाना, पिंडलियों में चोट लगना, बाइक चलाते समय, इस प्रकार के कोई कार्य करते समय आपके पैर के निचले हिस्से में चोट लग सकती है अगर केतु अकेला बैठा हुआ है। भाई केतु यहाँ बैठा, सीधी बात है, राहु यहाँ बैठा हुआ है, और राहु यहाँ बैठा हुआ कई दफ़ा भयावह रिजल्ट देता है। भयावह मतलब खराब नहीं, भयावह। आप समझ सकते हैं भयावह का मतलब है, क्योंकि ये संतान पक्ष को भी रिप्रेजेंट करता है। संतान या तो नहीं होंगी या होने के बाद मर जाती हैं। लेकिन यही यही बात शास्त्रों में लिखी है कि अगर मेष राशि में राहु बैठा हो और राशि का स्वामी बली हो जाए, जैसे मंगल बली स्थिति में, तो वही रा, राहु अंततोगत्वा उस राशि पर स्वयं मेहरबान हो जाता है कि चल ठीक है, मैंने तेरी संतान को उम्र से पहले ही तेरे से छीन लिया, लेकिन मैं तुझे संतान पुनः प्रदान करता हूं। जैसे फांसी किसी को दे दी जाए और फांसी पर जस्ट झूलने ही वाला था, उससे पहले राजा को दया आ गई, वही काम राहु करता है मेष राशि में। तो वो आप समझ सकते हैं अगर केतु वहां बैठा है तो फिर राहु भी निश्चित रूप से यहाँ बहुत खराब बैठा हुआ है। तो फिर वो अब यहीं अगर राहु बैठा होता और यहाँ केतु चला जाता तो फिर वो सपोर्टिव हो जाता अकेले अकेले, बट अभी वो भाव को बिगाड़ रहे हैं दोनों, राहु भी और केतु भी।
तो जब कभी भी आप कोई प्लैनेट केतु को पढ़ रहे हैं या राहु को पढ़ रहे हैं तो ये अपने दिमाग में रखिएगा कि ठीक 180 डिग्री पर इसके दूसरा प्लैनेट भी है। जैसे राहु यहां बैठा तो केतु वहां बैठा है, उस फल को भी अपने दिमाग में साथ के साथ रखना है, तब आप सटीक अंदाजा लगा पाएंगे। हम हालांकि दृष्टि को नहीं देख रहे हैं, कहीं आप इसको केतु की दृष्टि से देखें, नहीं केतु की दृष्टि से तो यहां अच्छा परिणाम आना चाहिए, लेकिन राहु की सिटिंग से यहां खराब परिणाम आ रहा है। कहने का अर्थ यहां पर केतु के फल के साथ साथ आपको राहु के फल को भी डिकोड करने का प्रयास करना चाहिए, तो शत प्रतिशत परिणाम सटीक निकलेंगे। क्लियर? यहां से गिनते हैं दृष्टियों को, 1 2 3 4 5। पांचवी दृष्टि से केतु वायु तत्व राशि कुंभ राशि में नजर बनाए हुए हैं। कुंभ राशि बात करती है हमारे फॉर्मल कम्युनिकेशन की, सांसारिक विषयों में बोलचाल। हालांकि दस, सॉरी दस नहीं ग्यारह नंबर यहाँ बहुत ज़्यादा सपोर्टिव माना जाता है। shani का वो नंबर है जो सबके साथ मिलकर चलने की बात करता है, कुंभ राशि। तो बेस तो बहुत अच्छा तैयार हो रहा था, लेकिन केतु यहां पर व्यक्ति को कम बोलचाल वाला बना देता है, या केतु यहां डिटैचमेंट ले आता है। केतु अकेला अगर दृष्टि डाल रहा है तो आदमी का फॉर्मल कम्युनिकेशन बिगाड़ देता है, आदमी जो भी बात करेगा वो रिजल्टेंट पर नहीं पहुंच पा रही है। क्लियर हो गया? लेखन कला में ज्यादा अच्छा नहीं कहा जा सकता है, लेकिन shani स्वग्रही होकर यहां बैठ जाए, फिर ये केतु की दृष्टि shani को कई गुना बूस्टअप कर देगी, पावरफुल बना देगी। आदमी की बोलचाल में हमेशा shani का रूप दिखाई देगा, सबके साथ मिलकर चलना, प्रजातंत्र की बात करना, और shani का सपोर्ट केतु ले रहा है तो फिर वो अब फिर उसको कई गुना बलशाली मानना है आपको। और क्या कह सकते हैं, अगर केतु यहाँ दृष्टि डाल रहा है, shani नहीं बैठा है, तो छोटे भाई बहनों से वैमनस्य रहेगा, उनसे कम बातचीत होगी, दूरी बन जाएगी। ईसोफेगस, आहार नाल, आपकी एलिमेंट्री के नाल में दिक्कत आ सकती है। कुछ कोरोना जैसी बीमारी में अगर इसका स्वामी shani भी बहुत कमज़ोर अवस्था में केतु की दृष्टि पड़ रही है तो आपको बहुत तकलीफ हुई होगी। ऐसी कोई भी समस्या जो सांस की नली को इफेक्ट करती है, ज़्यादा आती है, परेशान करने वाली होती है, अगर थर्ड लॉर्ड और थर्ड हाउस को एक्सपेक्ट करने वाले प्लैनेट बेकार या कमज़ोर कर रहे हो, थर्ड हाउस को, भाव और भावेश दोनों को बिगाड़ रहे हो।
थर्ड हाउस हमारी छोटी छोटी यात्राओं से मिलने वाली प्राप्तियों की बात करता है। तो ऐसा कहा जाता है अगर केतु जैसा प्लैनेट सपोर्टिव नहीं आता तो छोटी यात्राएं दुखदाई होती हैं, कुछ सामान चोरी हो सकता है, गुप्त गुप्त समस्याएं पैदा हो सकती हैं, कुछ चीज़ें गुम हो गई, इस प्रकार की बातें देखने में आती हैं। यानी छोटी यात्राओं से ज़्यादा लाभ नहीं आता है। अगर shani सपोर्टिव है तो हम ओनली सेटिस्फैक्टरी रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अप टू द मार्क नहीं, क्योंकि इंस्टेंटेनियस इफेक्ट तो उसने कमजोर कर ही दिया है केतु ने। केतु, मैं shani बली कह रहा हूं तो इसका अर्थ यह है कि shani यहां बैठकर बली है, क्योंकि अगर shani वहां बैठकर बली हो गया फिर तो केतु का माइंड सेटअप ही बदल गया। फिर आपको केतु की दृष्टि में shani ऐड करके देखना है, फिर इस केतु की दृष्टि का बुरा प्रभाव त्याग देना है, ध्यान रखना है इस चीज का। फिर केतु मटीरियल गेन में चाहे चाहे या ना चाहे अंगेज्ड होना ही पड़ेगा, क्योंकि भाई shani उस साइड के राजा हैं और केतु कैसे उनको डिनाई कर दे। ठीक है, तो पांच जो ज्यादा सुखद परिणाम नहीं दे रहा है। छह, सात, आठ, नौ, नौवीं दृष्टि से केतु आपके मैरिटल लाइफ या आपके पार्टनरशिप हाउस पर नजर बनाए हुए हैं। मिथुन राशि है यहाँ पर। अगर मिथुन राशि का स्वामी बुध उच्च का होकर, जैसे 10 डिग्री 9 डिग्री का होकर आपके टेंथ हाउस में आ जाता, बहुत बली हो जाएगा बुध। फिर नेट रिजल्ट की जब बात आएगी मैरिज से रिलेटेड, वो तो आपके फेवर में ही जाएगा, लेकिन जो इंस्टेंटेनियस इफेक्ट है वो केतु खराब करता है। यानी प्रथम दृष्टया ऐसा लग सकता है कि भाई पति की पत्नी से नहीं बनती है, और यानी जातक को भी ये लगता है कि नहीं मेरा पार्टनर के साथ संबंध अच्छा नहीं है, लेकिन जब कभी आ, तीन महीने चार महीने में आपकी बहुत ज़्यादा मन मुटाव हो जाता तो अचानक समझ में आता करे नहीं है तो बहुत ज़्यादा लगाव है दोनों में, क्योंकि रिजल्टेंट नहीं खराब होने दे रहा कौन, बुध। लेकिन हम इस चीज़ को भी ज़्यादा अच्छा नहीं मान सकते यार, ये आ, ये कोई कोई फिल्म नहीं है, ये तो हमारा रियलिटी जीवन है। हम बात बात पर हर दिन रो नहीं सकते हैं, ठीक है, कभी साल में एक बार इस प्रकार का जंग, और ये संबंध बहुत ज़्यादा नाजुक होते हैं, इनमें अगर डेली का कोई वैमनस्य चल रहा है तो उसको ख़राब ही कहेंगे आप, रिजल्टेंट चाहे अच्छी स्थिति में। इसलिए हम ये चाहते हैं ऐसे संबंधों में तो भाव भी अच्छा हो, भावेश भी अच्छा हो, क्योंकि पार्टनर का संबंध कोई एक दो दिन का संबंध नहीं है, तो हर दिन इससे टैकल करना आपको। तो कह सकते हैं केतु का दृष्टि अकेले अगर यहाँ केतु दृष्टि डाल रहा है तो भाव ज़्यादा सपोर्टिव नहीं कहा जा सकता है। आपके इंस्टेंट इफेक्ट तो पॉजिटिव जो थे वो गए, नेगेटिव इमेज लेकर आते हैं। आपके इंटरनल सेक्सुअल ऑर्गन में भी कुछ कमी हो सकती है, दाद, खाज, खुजली, फोड़ी, फुंसी होने की समस्याएं, लेप्रोसी जैसी बीमारियां हो सकती हैं। लेप्रोसी यानी कुष्ठ रोग, कुछ सफ़ेद दाग का निशान होना, ऐसे व्यक्ति को बिजनेस में भी ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलता। अगर मजबूरी में कभी बिजनेस करना भी पड़े तो अपने काम में पार्टनर को जरूर इन्वॉल्व करें, क्योंकि अगर उसकी कुंडली में सातवां भाव बली है तो वो मैनेज हो जाता है, लेकिन आपकी कुंडली का सातवां भाव कमजोर आ रहा है तो फिर वो मैनेजेबल नहीं होगा। क्लियर? क्योंकि केतु बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव नहीं है। कैलकुलेशन के मामले में राहु को जबरदस्त ताकत मिली हुई है। अगर बुध भी कमजोर है, केतु की दृष्टि भी पड़ रही है, और हमने शुक्र भी देखा, शुक्र भी कहीं पापाक्रांत है, कहीं फंसा हुआ है, तो फिर इस कंडीशन में आदमी अपने पार्टनर का त्याग भी कर सकता है, उसको त्याग देता है, पति पत्नी अलग हो जाते हैं। ठीक है, अलग होने का कारण कई बार तो होता है द्वंद्व, झगड़ा, कई बार होता है चुप गुपचुप रहना, हमें एक दूसरे का स्वभाव नहीं पसंद है, बस हम चुप ही रहते हैं। तो जो द्वंद्व करवा के अलग करता है वो राहु, और जो गुपचुप तरीके से वो केतु। जैसे शुक्र मान लीजिए, जैसे केतु तो वहां बैठा है, शुक्र यहां बैठ जाए राहु के साथ, तो फिर वो शुक्र को बहुत पीड़ित कर देता है। है वो डार्क साइड का ही प्लैनेट, और दूसरी प्राप्तियों के लिए अच्छा माना जा सकता है वो, सांसारिक विषयों के लिए और कुछ चीज़ों, जैसे कि ये सडन गेन है तो कहीं ना कहीं प्राप्तियों के लिए अच्छा हो सकता है, यहाँ बैठकर अपने घर को भी देख रहा है शुक्र। लेकिन शुक्र जो बहुत ज़्यादा शुभ प्लैनेट है, नेचुरल बेनिफिक प्लैनेट है, उसको आपने इन पापी ग्रहों के बीच में फंसा दिया तो कीमत चुकानी पड़ेगी। ये भी हाउस खत्म हो रहा है, दृष्टि भी केतु की पड़ी हुई है, शुक्र भी राहु के साथ फंसा हुआ है, तो द्वंद्व के साथ डाइवोर्स होता है फिर। तो इन विषयों का ध्यान देना है। तो कुल मिला के देखा जाए केतु यहाँ सिर्फ थोड़ा सा मटेरियल गेन वाले एंगल के लिए हमें अच्छा लग सकता है, वो भी प्रथम दृष्टा, उसके भी अंतिम परिणाम ज़्यादा सुखद नहीं कहे जा सकते हैं। अगर साथी बैठ जाएं, कुछ shani बैठ जाए, शुक्र बैठ जाए, तो फिर ये भाव को बचा लेता है। तो आज की क्लास में इतना ही। क्लास आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।